Hello my dear friends, a very warm welcome to our series of current affairs cut short. दोस्तों, इस सीरीज में हम आपके लिए प्रीलिम्स 2021 के हिसाब से जो इंपॉर्टेंट टॉपिक्स हैं वो सारे के सारे लेकर के आए हैं और आज का जो हमारा डिस्कशन होने वाला है that is on rare diseases. मैं हूं डी प्रकाश और शुरू करते हैं सबसे पहले एक सवाल से, ठीक है। Rare disease से रिलेटेड कुछ स्टेटमेंट्स को सुनिए और उसके बारे में जज कीजिए वो सही है या नहीं है, ठीक है। एंड में आपको नॉट करेक्ट मार्क करना है दोस्तों, ध्यान रखना नॉट करेक्ट, ठीक है। पहला जो सवाल है that is rare disease is defined as debilitating life long disease और disorder with a prevalence of less than 10 पर 10,000 पीपल, ठीक है। हर 10,000 में से 10 लोगों को अगर कम हो रहा है, 10 लोगों से कम को हो रहा है, तो उसको हम क्या बोलेंगे, rare disease बोलेंगे, ठीक है, एज पर दिस स्टेटमेंट। जो अगला है orphan drugs are use to treat them, ठीक है। और जो तीसरा है orphanet, orphanet database is maintained by US drug administration FDA, ठीक है, यूएस ड्रग एडमिनिस्ट्रेशन FDA। तो दोस्तों आपको बताना है इनमें से कौन सा गलत है, ठीक है। अगर आपको पता है तो डेफिनेटली कमेंट सेक्शन में कमेंट करो और इवन वीडियो के एंड में जब आप लेक्चर देख लो तो एटलीस्ट ये क्वेश्चन प्रैक्टिस करने की कोशिश करना, ठीक है। चलो आगे चलें तो rare diseases की बात करते हैं। पहली चीज कॉन्टेक्स्ट, सबसे इंपॉर्टेंट क्या है, कॉन्टेक्स्ट। तो ministry of health and family welfare ने, ठीक है, स्वास्थ्य मंत्रालय ने एक नेशनल policy को अप्रूव किया है, that is national policy for rare diseases NPRD 2021, ठीक है। अब rare diseases की बात कर लो, ठीक है, तो ध्यान रखना कोई भी यूनिवर्सल डेफिनेशन नहीं है इसकी, कोई स्टैंडर्ड या यूनिवर्सल डेफिनेशन नहीं है, ठीक है। Even most of the cases में अगर आप देखोगे तो फिर किसी भी पॉपुलेशन में कोई भी disease इनफ्रिक्वेंटली हो रहा हो, बहुत रेयरली हो रहा हो, कभी कभार हो रहा हो, तो उसको हम क्या बोल देते हैं, rare disease बोल देते हैं, ठीक है। थ्री इंडिकेटर्स जो कि यूज किए जाते हैं इसको आइडेंटिफाई करने के लिए, पहला है total number of people with the disease, कितने लोग इससे disease से इन्फेक्टेड हैं, ठीक है। जो दूसरा है प्रिवेलेंस, तीसरा है अवेलेबिलिटी और non availability of treatment options, ठीक है, कितना ट्रीटमेंट अवेलेबल है या नहीं अवेलेबल है, ठीक है। डब्ल्यू एच ओ ने लेकिन एक डेफिनेशन निकाली है क्योंकि हर चीज को क्वांटिफाई करना जरूरी है, तभी जाकर के आप उसको टैकल कर सकते हो, ठीक है। तो ये एग्जैक्ट लाइन यही पढ़ रहा हूं मैं, as often debilitating lifelong disease or disorder with a prevalence of less than 10 per 10,000 people. Still काफी बड़ा नंबर हो जाता है दोस्तों, लेकिन इतना बड़ा नहीं है कि ये प्रॉफिटेबल हो सके, ठीक है। कंपनीज जो फार्मास्यूटिकल कंपनीज हैं उनके लिए प्रॉफिटेबल हो, इतना बड़ा नंबर नहीं है। और इसी कारण से अगर आप देखोगे तो इनको बोला जाता है orphan disease, क्योंकि इन डिजीजेस पे कोई काम ही नहीं करना चाहता है, कोई रिसर्च आर एन डी कुछ भी नहीं करना चाहता है, ना प्रोडक्शन करना चाहता है, ठीक है। और अक्सर देखा गया है ये जो rare diseases है ये इक्वेटोरियल बेल्ट में होती हैं, स्पेसिफिकली आपके अफ्रीकन नेशंस में, जहाँ पे स्पेंडिंग कैपेसिटी कम है, जिसके कारण और ज़्यादा जो कंपनीज हैं वो आ, मतलब ध्यान नहीं देना चाहती हैं, ठीक है। कि ऑब्वियस ही बात है, अगर आप मतलब इवन इफ महंगी दवाई बना भी लो इसकी रिसर्च करके, तो भी जो मार्केट में जो बायर है उसकी कैपेसिटी तो है ही नहीं पे करने की, तो आप क्यों करना चाहोगे एज ए इंडस्ट्रियलिस्ट, ठीक है। But is it moral to deprive someone of his right to life? जब हम उसकी कुछ रिसर्च करके जान बचा सकते हैं तो शुडंट वी डू दैट, ठीक है। तो ये सबसे बड़ा क्वेश्चन है जो कि एथिक्स पर्सपेक्टिव से इंपॉर्टेंट बनता है, ठीक है। Rare diseases का आपको समझना चाहिए होगा कि कॉर्पोरेट सोशल रिस्पॉन्सिबिलिटी भी कुछ चीजें होती हैं, ठीक है। However, different countries have their own definitions to suit their specific requirement and in the context of their own population, healthcare system and resources. तो ध्यान रखना, तीनों चीजों को ध्यान में रख के हर कंट्री अपने खुद का एक डेफिनेशन बनाती है, ठीक है। लेकिन फिर भी अगर सपोज करो एग्जाम में आ जाता है तो आप क्या करोगे, डब्ल्यू एच ओ वाली डेफिनेशन को लिख के आओगे। दोस्तों ध्यान रखना क्योंकि it is a international body and important body है, छोटी मोटी बॉडी नहीं है, ठीक है। तो इसीलिए आपकी जिम्मेदारी बनती है कि आप ये डेफिनेशन रटें, ठीक है, बहुत इंपॉर्टेंट है। अच्छा, अब देखो ये orphan diseases is the often used for these and drugs to treat them are called orphan drugs. मैंने बताया ना orphan drugs क्यों बोलते हैं, क्योंकि यहाँ पे कोई मैन्युफैक्चरर घुसना ही नहीं चाहता है क्योंकि प्रॉफिटेबिलिटी कम है उसकी, ठीक है। ध्यान रखना इसको क्या बोलते हैं, ऑर्फन ड्रग बोलते हैं, और disease को क्या बोलते हैं, Orphan disease बोलते हैं, क्योंकि इसको अनाथों की तरह छोड़ दिया गया है, कोई भी इनमें इन्वेस्ट ही नहीं करना चाहता है, ठीक है। New diseases are discovered each year and added to the database such as Orphanet database. ध्यान रखना ऑर्फानेट डेटाबेस कौन मैनेज करता है, ईयू मैनेज करता है, यूरोपियन यूनियन मैनेज करता है, और ये पूरी दुनिया के लिए फ्रीली एसेसिबल है। ये बहुत अच्छा काम है ह्यूमैनिटी के लिए भी और हर तरीके से, क्योंकि आप रिसर्च करते हो उसको ओपन डोमेन में लेके आते हो और इसके कारण आपकी बहुत ज़्यादा हेल्प होती है, ठीक है। सिनेरियो इन India की बात करूं तो ध्यान दो, from over 7000 diseases 95% do not have any FDA approved orphan drug. तो ध्यान रखना पंचानवे परसेंट disease तो ऐसे हैं जिनकी कोई दवाई ही नहीं है एफडीए अप्रूव्ड, ठीक है। और कितने हैं टोटल, 7000 आइडेंटिफाइड हैं, ठीक है, अनआइडेंटिफाइड की बात नहीं कर रहा हूं, आइडेंटिफाइड कितने हैं, 7000 आइडेंटिफाइड rare diseases. अब ध्यान रखेंगे ये नंबर कि बहुत इंपॉर्टेंट है, ठीक है। 80% of the disease occur at birth and are in genetic, genetic in nature. Thousand में से 80% जो हैं ये कैसे हैं, जेनेटिक हैं। जेनेटिक हैं तो मतलब ऑब्वियस सी बात है बाय बर्थ आएंगे, ठीक है, इन जनरल बाय बर्थ आएंगे, ठीक है।
चलो, इसके अलावा 50% जो है, 50% babies born with rare diseases die within a year of birth. एक साल के अंदर सोचिए 50% से ज़्यादा बच्चे मर जाते हैं, ठीक है। एस्टिमेट्स की लगाएं तो 9 to 10 crore number of people in India diseases which is 25% of the global population. सोचिए India is short of global capital in rare diseases, ठीक है। 25%, दुनिया के 25% India से केवल आते हैं, 9 से 10 करोड़ लोग हर साल इससे पीड़ित पैदा होते हैं, ठीक है। 5.4 to 6.5 number of people in Hyderabad of a population of 90 lakh who suffer from rare diseases. तो ध्यान रखिए अकेले हैदराबाद में 5.5 से 6.5 लाख तक के लोग rare disease से पीड़ित हैं, ठीक है। इसके अलावा 40% chances of error in diagnosis during patient's first visit, ये भी ध्यान रखना, ये सबसे इंपॉर्टेंट क्राइटेरिया है और सबसे मुश्किल क्राइटेरिया है कि जो रेयर अर्थ, rare diseases होते हैं इनको पहचान पाना ही मुश्किल होते हैं, वो सिमिलर होते हैं बाकी disease की तरह, ठीक है, और हर बार आप अलग से नहीं कुछ कर पाते हो, ठीक है। तो पहली विजिट में 40% चांस होता है कि ये पहचान में ही नहीं आएगा, ठीक है। 4.8 years average time taken for diagnosis, तो ध्यान रखना एवरेज टाइम कितना है, साढ़े चार साल से ज़्यादा है, साढ़े चार साल लग जाते हैं लोगों को पता करने में कि उनको disease कौन सी है, ठीक है। और 20 साल maximum time taken to detect, तो सबसे ज़्यादा जो टाइम लगा है वो कितना लगा है, 20 साल तक बंदे को पता ही नहीं था उसको बीमारी कौन सी है, ठीक है। अब कुछ rare diseases के नाम समझ लो। पहला थालासेमिया, ठीक है, खून की कमी हो जाती है। सिकल सेल एनीमिया, ये भी आपका जो आरबीसी है ये सिकल सेल के फॉर्म में आ जाते हैं, ठीक है। आ, ये डेफिनेटली एक genetic disease है, ठीक है। Ataxia, lysosomal storage disorder, lysosome को कहते हैं सुसाइड बैग ऑफ सेल, ठीक है, वो जहां थोड़ा भी उसमें एरर आएगी वो तुरंत फट जाएगा और आपका ऑटो इम्यून disease शुरू हो जाएगा, ठीक है। कॉन्जेंशियल इनसेंसिटिविटी टू पेन, ये रेयरेस्ट ऑफ द रेयर है, ठीक है, और आपको पेन नहीं होगा इसमें, ठीक है। Acquired aplastic anaemia, muscular dystrophy, multiple sclerosis, Sweet syndrome and paediatric cardiomyopathy. तो आई होप ये समझ में आ रहे हैं आपको सारे disease एग्जांपल्स हैं, याद रखना दोस्तों, ठीक है। हो सकता है इसी पे कुछ क्वेश्चन बना दे, which of the following is not a rare disease, तो आपको ये अप्रोक्सीमेटली याद होंगे तो भी आप कर ले जाओगे, ठीक है। चलो इश्यूज विथ rare diseases की बात करें तो देखो सबसे पहला तो डेफिनेशन नहीं है, स्टैंडर्ड डेफिनेशन कोई भी हमारे पास नहीं है, ठीक है, और ये सबसे बड़ा ड्रॉबैक है, ठीक है। लैक ऑफ एपिडियो, एपिडेम, epidemiological data on incidence and prevalence, ठीक है, एपिडेमियोलॉजिकल डेटा का भी कमी है, ऑब्वियस सी बात है, है ना। अब इसके बाद है early diagnosis of rare diseases is a challenge, जैसा कि अभी पहले बताया कि 40% केसेस में पहली बार तो मिलेगा ही नहीं, और average detection time is 4.8 years. यार समझो साढ़े चार साल तक बंदे को पता ही नहीं है कि उसकी बीमारी कौन सी है, ट्रीटमेंट क्या करेगा कोई, ठीक है। तो स्क्रीनिंग एंड डायग्नोस्टिक फैसिलिटी नहीं है, प्राइमरी केयर कमजोर है हमारे यहाँ, पब्लिक एंड प्राइवेट केयर, तो ये सारी चीज़ें अपने आप में एग्लोमरेट होती हैं, एग्रीवेट होती हैं, और इसके कारण आपको rare disease से फाइट करने में बड़ा मुश्किल आती है।
और इसके बाद जो सबसे बड़ी प्रॉब्लम है that is unavailability of treatment. मान लो आपको disease पता भी चल गया तो भी आपके पास ट्रीटमेंट ही नहीं है, कोई ऑप्शन ही नहीं है, कहाँ जाओगे, ठीक है। Very few pharmaceutical companies are manufacturing drugs for rare diseases globally and there is no domestic manufacturing in India. तो ध्यान रखना ये बहुत बुरी बात है। India is pharma capital of world और उसी के पास इतनी प्रॉपर, अ, मतलब डोमेस्टिक मैन्युफैक्चर इनफ नंबर में नहीं है कि वो rare disease को टैकल कर पाए, ठीक है। In general government provides free supportive treatment to patients with rare diseases where one is available in India. तो अक्सर गवर्नमेंट को देखा गया है कि वो बेनेवोलेंट होकर के फ्री सपोर्टिव ट्रीटमेंट देती है, बट ये इतना इनफ नहीं है, ठीक है। For instance free blood transfusion to thalassemic child, no legislation on development of orphan drug. तो इसके रिलेटेड कोई अभी तक लेजिस्लेशन भी नहीं था। तो लकीली इसी स्पेस को मतलब भरने के लिए अभी हमने policy लाई है and it is worth applaud step, ठीक है, अपलॉडेबल स्टेप है, हमें तारीफ करनी चाहिए सरकार की, ठीक है। अब चलो प्रोहिबिटिव कॉस्ट ऑफ ट्रीटमेंट पे आओ। प्रोहिबिटिव कॉस्ट ऑफ ट्रीटमेंट भी एक बहुत बड़ा इशू बन जाता है क्योंकि पेशेंट पूल छोटा है, ठीक है। प्रॉफिट कमाने के लिए कंपनी क्या करती है, आर एन डी, मतलब ऑब्वियसली बात है उन्होंने खूब सारी की है, तो उनको प्रॉफिट कमाने के लिए दाम ज़्यादा रखना पड़ेगा, उनकी मजबूरी है ये चीज़। आप समझिए इस बात को कि उनकी मजबूरी है ये चीज़, ठीक है। इसीलिए जब पेशेंट पूल छोटा होता है तो ड्रग का कोई बहुत सिग्निफिकेंट मार्केट नहीं है, तो ऑब्वियस ही बात है उनको कॉस्ट बढ़ाना ही पड़ता है। According to an estimate, if a child weighs 10 kilograms, the annual cost of treatment for some rare disease may vary from rupee 10 lakh to more than 1 crore per year. 1 करोड़ सोचो दोस्त एक साल में। और ये इस पे ये सोचो कि ये diseases होते हैं, ऐसा नहीं होता कि वन टाइम होते हैं, ये पूरे पूरे लाइफ लॉन्ग भी चलते हैं, ठीक है। सिकल सेल एनीमिया जैसा सारी बात क्या प्रॉब्लम्स आ रही हैं, ठीक है। इसके बाद आता है challenges in research and development. तो पेशेंट पूल ऑलरेडी छोटा है, अगर मान लो आपने दवाई भी डिस्कवर की तो आप कैसे टेस्ट करोगे किसी पे, है ना। तो ये चीज़ बहुत मुश्किल काम हो जाता है कि आप प्रॉपर आर एन डी टूल्स कैसे डिस्कवर करोगे। कोरोना वैक्सीन के साथ सबसे बड़ी प्रॉब्लम क्या थी कि इतनी जल्दी निकालना था कि कितने लोगों पे आप टेस्ट कर लोगे, ठीक है। कोरोनिल हमने मार्केट में लॉन्च किया, कितने लोगों पे टेस्ट हुई थी ये, है ना। तो ये सारी चीज़ें अपने आप में बहुत ज़्यादा, आ, मतलब डाइकोटॉमी क्रिएट करती हैं, स्क्यूनेस बायसनेस क्रिएट करती हैं, ठीक है। इसके अलावा मैक्रो इकोनॉमिक एलोकेशन डायलेमा। अब देखो, अब एक और चीज़ हो जाती है कि जब आप बजट बनाते हो या इकोनॉमिक्स पढ़ते हो तो सबसे इंपॉर्टेंट क्या होता है इकोनॉमिक्स में फंडा, भाई ऑप्टिमम यूटिलाइजेशन ऑफ रिसोर्सेज की बात करते हैं हम लोग। क्या कहते हैं? ऑप्टिमम यूटिलाइजेशन ऑफ रिसोर्सेज। अब एक चीज़ ये बताओ, 1% सपोज करो कि बीमार पड़ गए, 1% को ट्रीट करने में आपको जीडीपी का 50% चंक लग जाना है, सपोज करो, मतलब इट्स नॉट अ मतलब रियल डेटा, जस्ट एक फिक्सियस डेटा मैं बोल रहा हूँ कि 20% चंक लग जा रहा है 1% इसको ट्रीट करने में।
तो व्हाट शुड यू डू, मतलब ये 20% ऑफ जीडीपी इन पे स्पेंड कर देनी चाहिए या कि जो बाकी के 99% हैं जिनसे जीडीपी और ज़्यादा बेटर हो सकती है उन पे आपको स्पेंड करना चाहिए। तो रिसोर्स एलोकेशन जो मैक्रो इकोनॉमिक लेवल पे करते हो ये भी एक अपने आप में डायलेमा कॉज करता है कि आपको किसको प्रायोरिटाइज करना है, ठीक है। जो कुछ ऐसे पर्सन है जो कि थोड़े से ट्रीटमेंट से ठीक हो जा रहे हैं उनको करना है, या कि rare disease वाले को जिसको बहुत ज़्यादा प्रॉब्लम हो रही है और पूरी लाइफ लॉन्ग प्रॉब्लम रहेगी उसको ट्रीट करोगे, ठीक है। तो ये बहुत मुश्किल हो जाता है एट टाइम्स। अब जो एम ऑफ policy क्या है, पहली चीज कि public health and hospitals is a state subject. तो ध्यान रखना ये बहुत बड़ा रेजिस्टेंट है कि सेंट्रल गवर्नमेंट कोई भी आउटराइटली policy कैसे ले आ दे, ठीक है। तो देखो सबसे पहले एम में सबसे पहले इंपॉर्टेंट क्या आपको समझना पड़ेगा कि state public health and hospital कैसा है, स्टेट सब्जेक्ट है, ठीक है, राज्यों के अंतर्गत आता है। The central government through NPRD would encourage and provide support to, ठीक है। तो यहाँ ध्यान रखना encourage word and provide support है, यहाँ लेजिस्लेट नहीं किया गया, यहाँ policy बनाई गई है। जो एक्चुअल में लॉ कौन बनाएगा, स्टेट गवर्नमेंट्स बनाएंगी, ठीक है। ध्यान रखना ये चीज बहुत इंपॉर्टेंट फर्क है ये, ठीक है। स्टेट सब्जेक्ट है कौन सा, पब्लिक हेल्थ एंड हॉस्पिटल्स, और इसीलिए सेंट्रल गवर्नमेंट एक policy पेपर लेके आई है, ना कि आपका लोकसभा या राज्यसभा में एक एक्ट या बिल पास करवाया है, ठीक है। चलो अब देखो क्या क्या है, to lower incidence and prevalence of rare diseases based on the integrated and comprehensive preventive strategy. तो दोस्तों जहां जेनेटिक नहीं है, जहां पे उसको अवॉइड किया जा सकता है, वहां डेफिनेटली हमें कोशिश करनी चाहिए इस चीज़ के लिए। To enable access to affordable health care to patients of rare diseases, तो ये भी एक चीज़ चल रही है कि अफोर्डेबल हेल्थ केयर बनाया जाए इनके लिए स्पेसिफिकली, ठीक है। जैसे थैलासेमिया हो गया, सिकल सेल एनीमिया हो गया, ये ट्राइबल्स में बहुत ज़्यादा मिलता है। आप झारखंड में जाइए, छत्तीसगढ़ के ट्राइबल्स में जाइए, वहाँ कई बार आपको मिल जाएगा। तो वहाँ कुछ कुछ जेनेटिक मॉडिफिकेशन हो चुके हैं, तो उनको अगर हम अफोर्डेबल हेल्थ दे पाएँ तो ये मच बेटर रहेगा, वो बहुत अच्छी लाइफ जी सकते हैं। Focus on indigenous research and local production of medicine, ध्यान रखिएगा कि जो आपका local production of medicine and indigenous research को भी बढ़ावा देना है, क्योंकि ऑब्वियसली बात है ये हमारे देश की समस्या है। हमारे देश में 25% ऑफ rare diseases हैं वर्ल्ड की, इसका मतलब ये हमारे देश को खोखला कर रही हैं और हमें ही इनसे लड़ने के लिए आगे आना पड़ेगा। हम यूएस या यूरोप के भरोसे नहीं बैठे रह सकते, ठीक है। चलो अब देखो क्या क्या की प्रोविजन रखे गए हैं इस policy में। पहला रखा गया categorisation of rare diseases in 3 group. तीन ग्रुप करना जरूरी है क्योंकि उसके हिसाब से हम कैटेगराइज करते हैं तो उस हिसाब से टैकल भी करने का आसानी होती है। ग्रुप भी बहुत सिस्टमेटिक तरीके से बनाए गए हैं। पहला जो ग्रुप 1 है that is disorders amenable to one time curative treatment. ऐसे जो डिसऑर्डर्स जिनको एक बार आपने ट्रीट किया और वो ठीक हो गए, ठीक है, वन टाइम क्यूरेटिव ट्रीटमेंट से वो ठीक हो जाएं, इनको एक ग्रुप में रखा गया है। जो ग्रुप 2 रखा गया है that is require long term and life long treatment. ध्यान रखना बहुत लंबे समय तक इनका ट्रीटमेंट चलता ही रहेगा। तो ऑब्वियस सी बात है यहाँ पे हम रिलेटिवली कम खर्चा करना चाहेंगे या हाई टेक टूल्स को एक्सप्लोर करेंगे कि ये जो लाइफ लॉन्ग ट्रीटमेंट चल रहा है ये कम हो जाए। जेनेटिक मॉडिफिकेशन में बात की जाएगी, ठीक है। और ग्रुप 3 होता है diseases for which definitive treatment is available but challenges are to make Optimal patient selection for benefit where very high cost and life long therapy. तो जिसके लिए ट्रीटमेंट अवेलेबल है येट वो बहुत महंगा है, तो वहाँ पे हम ये कोशिश कर सकते हैं कि रिसर्च एंड डेवलपमेंट करें या फिर ऑप्टिमली किस तरह से पेशेंट सेलेक्ट किया जाए कि मैक्सिमम हमें बेनिफिट मिल सके और कम खर्चे में, सबसे कम खर्चे में हम मैक्सिमम पेशेंट्स को अच्छा से अच्छा लाइफ दे सकें। ठीक है, चलो जब तीन कैटेगरी आपको समझ में आ गई, ग्रुप वन, ग्रुप टू, ग्रुप थ्री, आपको ये कैटेगरी ध्यान रखना है, इस पर प्रीलिम्स में क्वेश्चन पूछे जा सकते हैं। ठीक है, कि तीन ग्रुप बनाए गए हैं, ठीक है, ध्यान रखना है ये चीज। इसके अलावा फाइनेंशियल सपोर्ट फॉर ट्रीटमेंट की बात कही गई है। क्या है financial support? The assistance of rupees twenty lakh to be provided by central government. ध्यान रखना, सेंट्रल गवर्नमेंट बीस लाख रुपए देगी किसको? Patient suffering from rare diseases under group one. तो ग्रुप वन disease से जो भी सफर कर रहे हैं उनको कितना मिलेगा? बीस लाख रुपए मिलेगा फ्रॉम क्या चीज? राष्ट्रीय आरोग्य निधि। ठीक है, ये एक फंड है जिसके थ्रू आपको ग्रुप वन पेशेंट्स को बीस लाख रुपए तक का देने का प्रोविजन रखा गया है बाय सेंट्रल गवर्नमेंट। यहाँ स्टेट नहीं दे रही है, सेंट्रल गवर्नमेंट दे रही है, ध्यान रखिएगा ये चीज। ठीक है, चलिए, RAN scheme provides for financial assistance to patients living below poverty line, ध्यान रखना बीपीएल के लिए देगा, and who are suffering from major life threatening diseases to receive medical treatment of any at any of the super speciality government hospitals और इंस्टीट्यूशंस। तो सरकारी जो आपके अस्पताल हैं वहाँ पे बड़े-बड़े अस्पताल भी होते हैं, ऑब्वियसली बात, सारे सरकारी अस्पताल का मतलब वो नहीं कि एकदम मतलब कुत्ते घूम रहे हैं और बेड शीट खाली वहीं पड़ी हुई है। ठीक है, बहुत सारे अच्छे-अच्छे सरकारी अस्पताल भी हैं, वहाँ पे आप जाके अपना ट्रीटमेंट करवा सकते हो और वहाँ पे आपको पूरी फाइनेंशियल सहायता की जाएगी, असिस्टेंस मिलेगा। ठीक है, ये राष्ट्रीय आरोग्य निधि की मदद से होता है। ठीक है, also beneficiary are eligible as per the norms of Pradhan Mantri Jan Arogya Yojana. आपको पता होना चाहिए जन आरोग्य योजना में भी आपके बहुत सारे पेशेंट्स को कवर किया गया है। ठीक है, for their treatment in government tertiary hospitals only. For diseases listed under group two, the state government can consider supporting patients for such rare diseases with special diets or hormonal supplements और other relative low cost intervention. ठीक है, तो ध्यान रखना लो कॉस्ट इंटरवेंशन की मैंने पहली बात कही थी कि बहुत ज़्यादा दाम होता है ग्रुप थ्री, मतलब ग्रुप टू के लिए भी, अभी तो बहुत ज़्यादा medicine भी इसके लिए अवेलेबल नहीं है। ठीक है, और लाइफ लॉन्ग ट्रीटमेंट चलना है तो इसीलिए स्पेशल डाइट या फिर हार्मोनल सप्लीमेंट्स का इंतजाम इनके लिए किया जाए ताकि इनका जो दुख दर्द है वो कम हो सके, ये रिलेटिवली ज़्यादा प्रोडक्टिव हो सके। इसके अलावा अल्टरनेट फंडिंग मैकेनिज्म की भी बात की गई है जिसमें वॉलंटरी क्राउड फंडिंग की जाएगी। जैसे आज की डेट में कीटो और ये सब कर रहे हैं ना कि मेरे बच्चे को ये प्रॉब्लम है और प्लीज़ मुझे डोनेट कीजिए, है ना, तो वैसे ही voluntary crowd funding for treatment by individual and corporate donors, specially those under group three, क्योंकि यहाँ बहुत महंगा है और लाइफ लॉन्ग ट्रीटमेंट अवेलेबल है, तो इसीलिए यहाँ पे क्राउड फंडिंग की बात कही गई है।
इसके अलावा आप देखिए सेंटर्स ऑफ एक्सीलेंस एंड निदान केंद्र बनाने की भी बात कही गई है, ठीक है। Certain medical institutions certified as centre of excellence, ध्यान रखना centre of excellence will be provided one time financial support up to rupees five crore, पाँच करोड़ तक का इनको योगदान दिया जाएगा for upgradation of screening and diagnostic facilities. तो ये ध्यान रखना, ये क्या होगा, इससे ज्यादा बेटर तरीके से आप प्रिलिमिनरी स्टेज में ही डिटेक्ट कर लोगे कि whether it is a rare disease और नॉट, ठीक है। तो ये ध्यान रखिएगा, ये बहुत इंपॉर्टेंट क्लॉज है इस policy का, ठीक है। पाँच करोड़ रुपए दिए जाएंगे, सेंटर ऑफ एक्सीलेंस बनाया जाएगा जिससे अर्ली डायग्नोसिस हो सकेगा। इसके बाद जो दूसरा इसी में पार्ट है निदान केंद्र, setup by department of biotechnology. दोस्तों ध्यान रखना, ये भी एक प्रोबेबल क्वेश्चन है कि ये कौन सेटअप करेगा, ठीक है। It will be under department of biotechnology, ठीक है। Under unique methods of management and treatment of inherited disorders, ठीक है, उम्मीद इसको बोला गया है। क्या बोला गया है? उम्मीद। क्या है? Unique methods of management and treatment of inherited disorder, ध्यान रखना उम्मीद। तो दोस्तों ये ध्यान रखना, ये सवाल फिर से आ सकता है एक अपने आप में प्री का, that is related to DBT, ठीक है, डिपार्टमेंट ऑफ बायोटेक्नोलॉजी, बहुत इंपॉर्टेंट है दोस्तों, ध्यान रखना ये चीज, ठीक है। और उम्मीद का क्या है, निदान केंद्र सेटअप करेगा जो कि again screening, genetic testing and counselling for rare disease में हेल्प करेगा, ठीक है। <clears throat> Rare diseases डायग्नोस्टिक, तो प्लीज आप ध्यान रखेंगे, उम्मीद is related to DBT and Nidan Kendra as well as it will help in rare diseases diagnostic. Currently Nidan Kendras are supporting aspirational district for screening of rare diseases. तो अभी निदान केंद्र फंक्शनल है but they are mostly active in aspirational districts, ठीक है। जो बैकवर्ड डिस्ट्रिक्ट्स थे जहाँ पे हेल्थ बहुत पुअर थी, ठीक है, जो कि आपके नीति आयोग ने आइडेंटिफाई किए थे, उसमें ये एक्टिव है। इसके अलावा ये policy ये भी कहती है कि क्रिएट किए जाएंगे क्या चीज, creation of database on rare diseases by ICMR. तो आईसीएमआर क्या करेगी, डेटाबेस क्रिएट करेगी। Increase affordability of drugs related to rare diseases, ठीक है। तो ऑब्वियसली बात है, ऑर्फन disease जो ड्रग्स हैं, orphan drugs हैं, इनको भी ज़्यादा मात्रा में अवेलेबल करवाया जाएगा। एंड डेवलपमेंट पे भी जोड़ दिया गया और साथ साथ अवेयरनेस भी इंक्रीज की जाएगी। अब देखो दोस्तों कुछ बेस्ट प्रैक्टिसेस हैं वर्ल्ड वाइड, ठीक है। फॉर एग्जांपल यूएसए में क्या है, orphan drugs एक्ट, तो ये आप कोट कर सकते हो किसमें, मेंस के एग्जाम में, प्लीज ध्यान रखना, इसको आप रट लो और मेंस के पर्सपेक्टिव से भी इसको नोट कर लो, ठीक है, क्योंकि ये क्वेश्चन मेंस पर्सपेक्टिव से भी आ सकता है, ठीक है। तो यूएसए में आपका ऑर्फन ड्रग एक्ट है 1983 में, under which the companies are given tax incentive and grant to manufacture orphan drugs. तो आप ये भी काम कर सकते थे इस policy में, बट आप मिस कर गए, ठीक है।
हालांकि ऐसा नहीं है कि हमने एकदम ऑल टुगेदर मिस कर दिया है, जैसे आप देखिए अल्टरनेट फंडिंग मैकेनिज्म रखा है हमने, और भी बाकी चीज़ें कही हैं हमने कि ग्रुप ग्रुप वाइज को बना दिया है, ठीक है। अच्छा, अब इसके अलावा देखिए मलेशिया एंड ऑस्ट्रेलिया की अगर हम बात करें तो यहाँ subsidise access to expensive and life saving drugs है, ठीक है। तो लाइफ सेविंग ड्रग्स को आप सब्सिडाइज भी कर देते हो, ठीक है। तो इसी के साथ हमारा लेक्चर समाप्त होता है दोस्तों। I hope कि आपको बहुत इसके बारे में जो कि रिलेटिवली काफ़ी सवाल बताया था, ठीक है, जो मैंने आपको सवाल बताया था, ये रहा वो सवाल, आप एक बार देख सकते हैं। इसमें अगर आपने लेक्चर ध्यान से सुना होगा तो पहला स्टेटमेंट बिल्कुल करेक्ट है, ठीक है। दूसरा जो स्टेटमेंट है ये क्या है, orphan drugs are use to treat them, ठीक है। तो चलो देखो एक चीज आप इसको कैसे सॉल्व कर सकते हैं। सपोज करो मुझे नहीं पता कि एग्जैक्ट कितना नंबर है या क्या डेफिनेशन, जब भी नंबर देगा ना बहुत वियर्ड नंबर देगा, आप आराम से गेस कर ले जाओगे, ठीक है। अगर आपने एक बार भी सुना है कि 10 इन 10,000, 10 इन 10,000, तो फिर डेफिनेटली आप इसको एलिमिनेट कर ले जाओगे। वहां पे अगर देगा भी तो it will ask 1 in 1 crore या 1 इन 1 लाख, इस टाइप से नंबर देगा, ठीक है। या फिर 1000 इन 1 लाख, ये तो सेम नंबर हो गया, ठीक है। स्टिल जो भी है नंबर मतलब इन जनरल सही होगा अनटिल अनलेस आपको बहुत वियर्ड लग रहा हो, ठीक है। Are use to treat them, ठीक है। तो orphan drugs आपको पता होना चाहिए। अगर आपको rare disease के बारे में पहले भी पता होता तो आपको पता होता है ये orphan disease कहलाते हैं। क्यों? क्योंकि यहाँ कोई इन्वेस्ट नहीं करना चाहता है और इनको ट्रीट करने के लिए जो दवाइयाँ लगती हैं, ऑर्फन ड्रग लगती हैं, अगर आपको केवल स्टेटमेंट 2 पता होता तो भी आप इस क्वेश्चन को कर ले जाते हैं। कैसे? देखो 2 सही है, इसका मतलब ये गलत हो गया, 2 सही है, ये गलत हो गया, ऑल ऑफ द अबव में 2 आता है तो ये भी गलत हो गया, ऑप्शन क्या हो गया सही, सी वाला, ठीक है। तो ध्यान रखना ये चीज़ बहुत सिंपल है बट इंपॉर्टेंट है। I hope you like the session. तो अगर आपको पसंद आया है तो प्लीज़ हमारे वीडियो को लाइक कीजिए, शेयर कीजिए और हमारे चैनल को सब्सक्राइब कीजिए।